Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? तो आज की जो मेरी वीडियो है इसमें मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ये टोनर। ये DIY टोनर है, इसको मैंने घर पे बनाया है और बहुत ही इजीली तरीके से ये बन जाता है। ये आपकी स्किन पे ग्लो लेके आता है। आपकी स्किन पे अगर open pore की प्रॉब्लम है तो उसको भी ठीक करने में हेल्प करता है और आपकी जो स्किन है आपको फ्रेश फ्रेश लगेगी। तो चलिए देख लेते हैं इस टोनर को हम कैसे रेडी करना है।
तो rose toner बनाने के लिए सबसे पहले मैं यहाँ पे ले रही हूँ रोज़ पेटल। यहाँ पे आपको देसी गुलाब लेना है और मैंने तीन गुलाब लिए हैं, उनकी पंखुड़ियों को अलग कर लिया है। जो रोज़ होता है हमारी स्किन के लिए बहुत ही अच्छा होता है। ये हमारी स्किन से रिंकल्स को रिमूव करने में हेल्प करता है, स्किन को एकदम से सॉफ्ट बना देता है। तो यहाँ पे मैं रोज़ पेटल को वॉश कर रही हूँ। अच्छे से पत्तियों को आपको धो लेना है। उसके बाद इसमें मैंने 200 ml water डाला है। तो 200 ml water डालने के बाद मैं गैस को ऑन कर दूँगी जब तक इस ये बॉयल ना हो। जैसे ही जो पानी है बॉयल होने लगेगा, उबलने लगेगा, तो हमें गैस को बंद करके इसको पानी को उतार देना है नीचे। और इसमें हमें जो रोज़ पेटल हमने क्लीन की हुई है वो इसमें डाल देनी है इस पानी में। तो रोज़ पेटल को इस पानी में डालने के बाद इस पानी को कवर करके रख देना है जब तक ये पानी बिल्कुल ठंडा नहीं हो जाता है। और ज, जैसे ही बिल्कुल ठंडा हो जाएगा, रूम टेम्परेचर में आ जाएगा, तो जो रोज़ है अपना जो एक्सट्रैक्ट है इसमें छोड़ देंगे। पेटल्स बिल्कुल वाइट सी हो जाएंगी और जो इनका कलर, जो एक्सट्रैक्ट, जो इनका बेनिफिट्स हो गए वो पानी में आ जाएंगे। तो इसके इस पानी में डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर देना है पेटल्स को और इसको कवर कर देना है ऊपर से। तो रोज़ हमारी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। किसी भी तरह से आप इसे यूज़ कर सकते हैं। आज मैं आपको यहाँ पे टोनर बना के दिखाने वाली हूँ। तो कवर कर देना है। कवर करने के बाद जैसे ही पानी ठंडा हो जाएगा आप देखेंगे बहुत अच्छा सा एक पिंक कलर का जो पानी हो जाएगा ये, और जो रोज़ का पूरा एक्सट्रैक्ट है इसमें आ जाएगा। पूरे बेनिफिट्स पानी में आ गए हैं। तो हम इसे क्या करेंगे, इसे छलनी से छान के अलग कर लेंगे इस पानी को। और बाद में मैं आपको बता दी इसमें क्या-क्या ऐड करना है आपको। तो ये हमारा जो रोज़ का वाटर है ये तो रेडी हो गया है बिल्कुल। हमने पानी को निकाल लिया है, पंखुड़ियों से अलग कर लिया है। और ये देखिए कितना अच्छा सा कलर आया है पानी में। आपको देसी गुलाब लेने हैं तो ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा आपको। तो इसके बाद हम मैं इसमें डाल रही हूँ glycerin. Glycerin हमारी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी होती है, ड्राइनेस को दूर करके स्किन को एकदम से सॉफ्ट बना देती है और एकदम से आपकी स्किन जो है हाइड्रेट कर देती है। तो glycerin मैं यहाँ पे डाल रही हूँ आधा चम्मच, इसमें मैंने glycerin डाली है।
और इसके बाद मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ essential oil. इस यहाँ पे मैं टी ट्री का essential oil यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें तो कोई भी essential oil यूज़ कर सकते हैं, रोज़ वाला, सैंडलवुड वाला, कोई भी जो आपको अच्छा लगता है वो essential oil इसमें यूज़ करना है। टू से थ्री ड्रॉप्स जस्ट आपको इतनी ही डालनी है, ज़्यादा नहीं डालना है। तो टी ट्री जो essential oil है आपकी स्किन से पिंपल्स की प्रॉब्लम को दूर करेगा और जो भी आपकी स्किन पे दाग धब्बे वगैरह होंगे उनको क्लीन करने में हेल्प करता है। तो यहाँ पे मैंने tea tree essential oil use किया है, आप कोई भी essential oil use कर सकते हैं। तो खाली बॉटल ले लेनी है और ये सारा जो हमने टोनर रेडी किया है हमें इसे बॉटल में डाल लेना है। आप कोई भी बॉटल में आप इसको डाल सकते हैं जिसको आप इजीली रख सकते हैं। तो आप इसको फ्रिज में रख लीजिए और ठंडा होने के बाद यूज़ कीजिए। आपके जो स्किन पे open pore होती हैं उनको श्रिंक करने में हेल्प करेगा ये और आपकी स्किन एकदम से सॉफ्ट हो जाएगी। अपनी स्किन केयर में इसको यूज़ कीजिए। बहुत अच्छा rose toner बन के रेडी हो गया है और बहुत अच्छी खुशबू आती है इसमें से। तो सबसे पहले आपको अपने फेस को वॉश कर लेना है अच्छे फेस वॉश के साथ, उसके बाद इसको अप्लाई कर लेना है।
तो इस टोनर को आप घर पे बहुत ही ईजिली तरीके के साथ बना सकते हैं। इसमें मैंने जो tea tree essential oil use किया है, वहाँ पे आप रोज़ का या सैंडलवुड ऑयल कोई भी essential oil use कर सकते हैं। रोज़ का डालेंगे तो बहुत अच्छी सी खुशबू आएगी, डबल रोज़ का जो फ़ायदा मिल जाएगा आपको। तो मैंने इसमें टी ट्री ऑयल डाला है क्योंकि एक्ने पिंपल्स की प्रॉब्लम के लिए टी ट्री ऑयल बहुत ही अच्छा एक essential oil होता है। तो आप किसी भी तरीके से इसको बना सकते हैं। तो इस टोनर को आप कैसे यूज़ कर सकते हैं, इसको आप जैसे स्किन के ऊपर स्किन केयर करते हैं, फेस को वॉश करने के बाद आप इसको अप्लाई कर सकते हैं और अगर आप मेकअप कर रहे हैं तो उससे पहले भी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो ये टोनर बहुत अच्छा है, घर पे इजीली तरीके से बनाइए और इसको यूज़ कीजिए, आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। इसको फ्रिज में रख लीजिए और ठंडा करने के बाद अपनी स्किन पे लगाएंगे तो आपको एक अलग ही ग्लो दिखेगी और आपकी open pore की जो प्रॉब्लम है जल्दी ही ठीक हो जाएगी। तो यही थी मेरी आज की वीडियो, I hope आपके लिए हेल्पफुल रही होगी और अगर अच्छी लगी है तो इसे लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ में इसको शेयर भी कर देना अच्छी लगे तो। तो लाइक ज़रूर किया कीजिए अगर वीडियो अच्छी लगती है। इससे क्या होता है, मुझे मोटिवेशन मिलता है और अच्छी अच्छी वीडियोस बनाने के लिए मैं और भी मेहनत करूँगी। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।